Hello friends, welcome back to my channel. मैं खुशी और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है फ्रेंड्स, और आशा करती हूँ आप सभी बहुत ही अच्छे हो। इस आशा के साथ अपनी वीडियो शुरू करती हूँ फ्रेंड्स, और ढेर सारी शुभकामना नए साल के। आप सबकी जीवन खुशियों से भर जाए, आप सब स्वस्थ रहे, मस्त रहे, इसी बात के साथ, इसी कामना के साथ मैं अपनी वीडियो शुरू करती हूँ फ्रेंड्स। तो आज मैं बात करूँगी फ्रेंड्स एक बहुत ही अच्छी, एक नहीं ऐसे चार पाँच सब्सटीट्यूट के बारे में मैं आपसे बात करूँगी, जो कि हम जो anti fungal powder हम इस्तेमाल करते हैं। कभी कभी क्या होता है हमारे हाथ के सामने वो नहीं होता या फिर मार्केट से लाने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो जाती है, लेकिन ऐसे बहुत सारे हमारे हाथ के सामने हमारे किचन में ही है जो कि हम इस्तेमाल करेंगे तो हमारी प्लांट बहुत ही अच्छी रहेंगी, हमारी प्लांट बहुत ही हेल्दी रहेंगी। उससे पहले आपको दिखा दूँ, ये जो आ, देखो ये बेल का पेड़ है, इसमें बहुत सारी पंछी इसमें बैठे हुए हैं, इसके अंदर अंदर बहुत सारी पंछी है। आपको दिखाती हूँ, देखो आप देख सकते हो गिलहरी भी एक ऊपर उठ रही है। तो फ्रेंड्स चलो वीडियो शुरू करती हूँ। तो फ्रेंड्स पहले बात करती हूँ, ये जो आप देख रहे हो ये है वुड ऐश यानी कि राख, ठीक है। एक बहुत ही अच्छी anti fungal powder है जो कि हम अगर हमारी प्लांट पे इस्तेमाल करते हैं तो वो ऑर्गेनिकली हमारी जो प्लांट है उसकी उससे जो इंसेक्ट लगे हुए होते हैं वो ऑर्गेनिकली ख़त्म करती है। इसके लिए हमें कोई भी केमिकल वाला दवाई हमारे छिड़काव नहीं करना पड़ता, केमिकल यूज़ नहीं करना पड़ता है। तो वुड ऐश मेरे ख्याल से बहुत ही अच्छी एक सब्स्टिट्यूट है anti fungal powder की, या फिर जो हम इस्तेमाल करते हैं जो जो केमिकल वाला दवाई यूज़ करते हैं फंगस को दूर हटाने के लिए, इंसेक्ट को दूर हटाने के लिए, ये वुड ऐश बहुत ही अच्छी होती है आपके प्लांट के लिए। और ये क्या करती है, ये जो प्लांट, ये आपको देने का जो तरीका है फ्रेंड्स, आप प्लांट के ऊपर, अगर आपके प्लांट के ऊपर ऐसे जैसे कि ये मिर्ची की प्लांट है, ठीक है, इस पर अभी मैंने इसको धो दिया है, तो इस पर बहुत सारी ऐसे सफ़ेद कलर की जो मिलीबग है वो अटक इस पर अटक कर चुका था। तो इस पर मैंने कोई भी दवाई का इस्तेमाल नहीं किया है और आप देख सकते हो प्लांट एकदम ही स्वस्थ है। और इस पर मैंने क्या किया था, जैसे कि इसकी जो पूरी प्लांट की ऐसे मैंने स्प्रे करके इसको धो दिया, उसके बाद मैंने ऐसे थोड़ी थोड़ी करके पत्तियों जहाँ अफेक्टेड जो एरिया होती है ऐसे आप ऐसे पूरी प्लांट पे ऐसे छिड़काव कर दो, ठीक है। तो आपकी जो प्लांट की जो इंसेक्ट है वो जो मिलीबग्स होती है या फिर कोई भी एफिड का अटैक होता है, कोई भी जो फंगस का अटैक होती है वो ख़त्म हो जाती है रेगुलरली इसके इस्तेमाल से। तो हफ्ते में एक बार आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। अभी विंटर में क्या होता है, विंटर में ऐसे जो जो फंगस होती है, जो मिलीबग्स होती है, जो भी आप इंसेक्ट बोलो उसकी अटैक बहुत ज़्यादा होती है। इसके लिए हमारे प्लांट्स की ध्यान रखना बहुत ज़रूरी होती है। तो ये एक बहुत ही अच्छी सब्सटीट्यूट है आपके प्लांट्स के लिए। और अगर इस, इसका इस्तेमाल आप अपनी प्लांट की मिट्टी पे करो, आपकी मिट्टी की जो सॉइल है, आपकी जो सॉइल है प्लांट की, इस पर अगर करो तो ये क्या होता है, कभी-कभी प्लांट्स क्या होता है, प्लांट्स को एसिडिक सॉइल पसंद होती है, तो ये मिट्टी को एल्कलाइन करती है, यानी कि जो कि आपकी मिट्टी के पीएच लेवल को ये ठीक करती है। तो आप महीने में एक बार अपने प्लांट के लिए, आपके प्लांट की जो पॉट की मिट्टी है उस पर आप दो से तीन ग्राम आप अपनी मिट्टी पे आप छिड़काव करके दे सकते हो। जैसे कि हम दूसरे जो देते हैं ना, जो दूसरे जो हम मिलाते हैं, खाद मिलाते हैं या फिर जो भी मिलाते हैं, ऐसे करके आप मिट्टी को, मिट्टी के ऊपर आप इसको ऐसे करके आप इसको इस्तेमाल कर सकते हो। ये एक खाद का काम भी करती है क्योंकि ये हाई कैल्शियम, हाई पोटेशियम की इसमें, इसके अंदर मौजूद होती है, जो कि आपकी मिट्टी को उर्वर भी करती है। इसलिए, इसलिए आप ये बहुत ही अच्छी एक सब्स्टिट्यूट है, ठीक है, तो इसका इस्तेमाल आप कर सकते हो। दूसरे नंबर पे आती है फ्रेंड्स, आपको दिखाती हूँ, ये है हल्दी, ठीक है, जो कि हमारी किचन में एकदम इजीली अवेलेबल हो जाती है। तो इसका इस्तेमाल भी आप इजीली कर सकते हो अपने प्लांट पे। आप प्लांट की, ये आपको पता है ये anti fungal है, एंटी बायोटिक है, आपकी स्किन के लिए, जैसे कि हम इंसानों के लिए बहुत अच्छी होती है, ये प्लांट के लिए भी उतना ही कारगर होती है। तो इसका इस्तेमाल हम ज़रूर से ही कर सकते हैं। अगर आपकी प्लांट पे आप, आप रेगुलरली इसका स्प्रे करते रहो तो आपकी प्लांट इंसेक्ट से फ्री होगी, बट आपको रेगुलरली इसका स्प्रे करना पड़ता है। ये अगर इस, इसका इस्तेमाल आप करोगे तो कोई चिंता करने की बात नहीं होती, क्योंकि केमिकल का आप अगर इस्तेमाल करते हो थोड़ा सा कम ज़्यादा हो गया तो प्लांट के ऊपर इसका नुकसान देखा जा सकता है। लेकिन इसकी जो ये जो ऑर्गेनिक है ये आपके प्लांट को कोई भी नुकसान नहीं पहुँच, पहुँचाता, इसलिए मुझे ये हल्दी का पाउडर बहुत ही पसंद है। मैं पर्सनली भी अपने प्लांट के लिए ये इस्तेमाल करती हूँ। आप अगर आपकी मिट्टी पे भी फंगस का अटैक हो चुका है, आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो, कम ज़्यादा कोई बात नहीं, आप कुछ नहीं करना पड़ता, आप ऐसे दे दो, दे के आप गुड़ाई करके आप मिला दो, आपकी मिट्टी भी अच्छी हो जाएगी। आपके प्लांट की जो पत्तियाँ है, जो जिसको मिलीबग्स या फिर कोई भी जो इंसेक्ट है अटैक कर, करके रखा है, आपकी वो इस्तेमाल करने से एकदम फ्री हो जाएंगी, ठीक है। तीसरी आती हूँ फ्रेंड्स, देखो ये है, ये इस्तेमाल, ये है जो बेकिंग सोडा है, ये बेकिंग सोडा है, ठीक है। लेकिन इस इसका जो इस्तेमाल है वो थोड़ा सा ध्यान से करना पड़ता है फ्रेंड्स। ये आपको एक लीटर पानी में आप सिर्फ एक ग्राम मिला के उसके बाद ही आप अपने प्लांट के ऊपर पूरी चारों तरफ से ज, ज, जो भी प्लांट पे इंसेक्ट हो चुका है या, या फिर अटैक हो चुका है, आप अपनी पूरी प्लांट पे आप इसको छिड़काव कर दो, तो आपके प्लांट पे जो स्प्रे कर दो तो आपकी प्लांट इंसेक्ट से फ्री हो जाएगा। लेकिन इसका इस्तेमाल आप ध्यान से करना।
इसलिए मैं हमेशा ये बोलती हूँ कि अगर आप बेकिंग सोडा का इस्तेमाल आप अपने प्लांट पे करते हो तो थोड़ा सा ध्यान से करना। याद रखिए, एक लीटर पानी में सिर्फ एक ग्राम, ठीक है, बहुत कम। आप इसको मिला के अच्छी तरह से, अच्छी तरीके से मिला के आप अपने प्लांट पे, लेकिन शाम के वक्त आप इसको छिड़काव करना। आप जो भी स्प्रे से करोगे, स्प्रे स्प्रेयर से करोगे, आप स्प्रे अगर करोगे तो शाम के वक्त ही आप इसका स्प्रे करना। और फिर आती हूँ फ्रेंड्स, और एक है जो कि बहुत ही अच्छी है, जो हमारे घर पे एकदम इजीली मिल जाती है, ये है छाछ, ठीक है। जो मिल्क हम घर पे लाते हैं खाने के लिए, उस मिल्क की जो फैट है उसको हटाने के बाद जो बच जाता है इसको हम छाछ बोलते हैं, जो कि प्लांट के लिए बहुत ही अच्छी होती है। प्लांट को anti fungal, इसकी जो फंगस इस, इसमें जो मौजूद anti fungal जो प्रॉपर्टीज़ है, ये प्लांट की जो जो भी फंगस इस पर अटैक किया हुआ है, जो भी इस पर जो मिलीबग का अटैक हुआ होता है, अगर हम रेगुलरली हम इसका इस्तेमाल करेंगे तो हमारी प्लांट की जो प्लांट को रोग मुक्त और हेल्दी और शाइनी कर देगी, ठीक है। तो इसका इस्तेमाल हम कर सकते हैं ज़रूर से ही। और ये ऑर्गेनिक है, इसका इस्तेमाल अगर कम ज़्यादा भी हो गए तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप इसको एक लीटर पानी में आप इसको मिला दो, लगभग आप एक लीटर पानी में आप दो ग्राम इसको मिला दो और मिला के पानी को अच्छी तरीके से ऐसे मिला के आप इसकी छिड़काव कर दो आपके प्लांट पे। तो आपके प्लांट की जो जो लिप्स की अगर लिप्स की अगर शाइनी पन हट गया है तो शाइनी एक आपकी प्लांट्स की जो लिप्स है उसको शाइनी बनाएगी, ग्लॉसी बनाएगी, आपके प्लांट की लिप्स को, प्लांट को ही पूरा हेल्दी बनाएगी। तो इसका इस्तेमाल भी आप अपने प्लांट पे कर सकती हो। और इसको अगर आप आपकी मिट्टी पे करो तो मिट्टी इस पे जो न्यूट्रिशन है वो आपके प्लांट को न्यूट्रिशन भी मौजूद कराएगा, आपको न्यूट्रिशन भी पहुंचाएगा आपके प्लांट को। तो छाछ का इस्तेमाल भी आप अपने प्लांट पे ज़रूर से ही कर सकते हो। और पाँचवीं मैं आती हूँ फ्रेंड्स, दिखाती हूँ आपको, ये है सिनेमन पाउडर। इसको ये आ, मैंने पाउडर के फॉर्म में लिया है। तो इसको क्या आप करोगे, इसको अगर आपके प्लांट पे इंसेक्ट अटैक हो चुका है, anti fungal जो पाउडर अगर आपके पास मौजूद नहीं है तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है। कुछ भी नहीं करना है, इसको सिर्फ आप अपनी जो स्प्रेयर बोतल है उस पर आप पानी में मिला लो, आपको जितना चाहिए आप मिला लो, कोई भी कम ज़्यादा कोई भी नुकसान नहीं होता। तो मिला के आप अपने प्लांट पे एकदम छिड़काव कर दो, पूरी प्लांट के ऊपर छिड़काव कर दो, तो आपकी प्लांट बहुत ही हेल्दी हो जाएगी। रेगुलरली यूज़ करना पड़ेगा, हफ्ते में दो बार या एक बार, क्योंकि ऑर्गेनिक है, इससे कोई भी नुकसान नहीं होता। केमिकल का अगर इस्तेमाल हम करते हैं तो थोड़ा सा हमको चिंता रहती है कि प्लांट के ही ख़राब ना हो जाए। तो इस सभी का इस्तेमाल आप अपनी प्लांट पे ज़रूर से ही कर सकते हो, जो कि बहुत ही अच्छी होती है।
तो फ्रेंड्स, आशा करती हूँ मेरी ये वीडियो आपको पसंद आई। अगर थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ एक लाइक they देना और कोशिश करना कि ऑर्गेनिक चीज़ें ही आप अपने प्लांट पे यूज़ करने की, क्योंकि नए साल आ गई है तो केमिकल का हम इस्तेमाल नहीं करेंगे। इसी बात के साथ मैं अपनी वीडियो ख़त्म करती हूँ फ्रेंड्स। मेरी वीडियोस को देखने के लिए आप सभी दोस्तों का, सभी व्यूअर्स का बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छे रहिए, खुश रहिए और चारों तरफ ग्रीन बनाइए।